तेरी आख्या का योकाजल तेरी आख्या का योकाजल हरियाणवी गाने से फेमस हुई हरियाणवी सिंगर और डांसर सपना चौधरी के घर नन्ह मेहमान आया है बिग बॉस के कार्टरम में भी शिर्कत कर चुकी सपना चौधरी के माँ बनने की ख़बर सोशल मीडिया पर वाइरल होते ही उन्हें बधाई देने वालों का ताटा लग गया इस ख़बर की सचाई को लेकर कई अटकले चल रही थी मगर अब इसकी पुष्ठी भी हो गई है सपना चौधरी के पती हरियाणवी सिंगर राइटर और मॉडल वीर साहू ने फेस्बुक पेच पर खुद लाइव आकर अब इस बात की जानकारी दे दी है मगर लाइव होने के दौरान वे काफी नाराज देखे दरसल सपना चौधरी के मा बनने के पोस्ट पर लोगों द्वारा दिये जाने वाली प्रतिक्रिया को लेकर उन्होंने जमकर भडास निकाली वीर साहू ने कहा कि मैं पिता बन चुका हूँ मगर इस बात का दुख हो रहा है कि लोग इस बात पर बेहद अशलील और भद्दे कमेंट्स कर रहे हैं कोई भी मसला होता है तो सब कलाकारों का सपोर्ट मांगते हैं मगर जब बात कलाकारों की होती है तो सब मजे लेने लगते हैं किसी की निजी जिन्दगी को लेकर इस तरह से लोगों का हस्त शेप क्या सही है वीर साहू ने कहा कि हमने अपनी मर्जी से शादी की है इससे लोगों को क्या एतराज है मुझे इस बात का किसी को सबूत थोड़े ना देना है कि मेरी निजी जिन्दगी में क्या चल रहा है मुझे किसी की परवह नहीं है मैं जमीदार का खून हूँ और खुददारी से जीना ही पसंद करता हूँ मैं आम आदमी हूँ मुझे किसी तरह का प्रचार नहीं चाहिए सपना चौधी को लड़का हो गया इस तरह के कमेंट करके लोग मजा कुड़ा रहे हैं किसी की हिम्मत हो तो मुझे कोई कुछ कह के बताओ मैं अब तक कलाकार ही था मगर अब बदमाश भी बनने को तैयार हूँ सब कह रहे हैं कि शादी कर ली बताया भी नहीं बिना शादी बच्चा कैसे हो गया मैं पूछ रहा हूँ कि मैं किसी को ये क्यों बताओ मुझे कुछ नहीं बताना है और मैं आम आदमी बन कर रहना चाहता हूँ सपना चौदरी ने जहर निकला तब भी इसी तरह से मजाक उड़ा रहे थे जबकि मेरे पास उसकी फोरंसिक रिपोर्ट्स हैं जिस रिष्टे के बारे में कोई न बताए तो क्या वो रिष्टा अवैध होता है वीर्साहु ने खुले रूप में कहा कि सपना चौदरी के पिता नहीं थे वो अकेली पली बड़ी है मैंने इसलिए स्टाइंड लिया है सपना चौदरी की कहानी सुनोगे तो रो दोगे वीर्साहु ने कहा कि मैं लाइव आकर मेरे बेटे को दिखाऊंगा तब देख लेना मेरे बेटे को और सपना चौदरी को मैंने किसी के लिए स्टाइंड लिया है बहुत कुछ सुना है चुब भी रहा हूँ पता था कि बहुत कुछ सुनना पड़ेगा मगर मैं किसी से नहीं डरा तुम लोग किसी के नहीं हो दरसल लंबे समय से वीर्साहु के साथ रह रही थी सपना चौदरी प्रदेश की मशूर कलाकार सपना चौधरी पिछले लंबे समय से वीर साहू के साथ रह रही है बता रहें कि सपना चौधरी कई धमा के धार हर्यानवी गाने दे चुकी है सपना चौधरी की शादी की खबरे शोशल मीडिया पर काफी वाइरल हुई थी लेकिन कोरोना वाइरस के संक्रमण के कारण उनकी शादी नहीं हुई थी पिछले लंबे समय से सपना चौधरी हर्याना के बब्बु मान कहे जाने वाले वीर साहू के साथ रह रही थी वीर साहू मूल रूप से हानसी से सम्भन रखते हैं सपना चौधरी के गाए गाने तेरी आख्या का योकाजल हर्यानवी गाने से काफी जादा पॉपुलर हुई थी हाला कि सोशल मीडिया पर सपना चौधरी और वीड साहू को लेकर कुछ लोगों ने कमेंट कर दिये जिस पर वीड साहू ने फेस्बुक पर लाइव आकर ऐसे कमेंट करने वालों की क्लास भी ले ली